दिल्ली से बड़ी खबर सामने आ रही है। पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान किया गया है, जिसमें राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़ में चुनाव की घोषणा की गई है। साथ ही तेलंगाना और मिजोरम की भी तारीखों का ऐलान किया गया है। तो राजस्थान में 23 नवंबर को वोटिंग होगी, मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को चुनाव होगा, छत्तीसगढ़ में दो फेज में 7 और 17 नवंबर को वोटिंग होगी। तो तेलंगाना में 30 नवंबर तो मिजोरम में 7 नवंबर को वोटिंग होगी, 3 दिसंबर को होगी सभी राज्यों की काउंटिंग। तो ये बड़ी खबर सामने आ रही है दिल्ली से, जहां पांच राज्यों में वोटिंग होनी है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में दो फेज में वोटिंग होगी। तो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान कर दिया गया है, जिसमें राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़ में चुनाव की घोषणा की गई है। तो तेलंगाना के साथ साथ राजस्थान में भी वोटिंग होने वाली है, मध्य प्रदेश में भी वोटिंग होगी। तो 17 नवंबर को चुनाव होगा। छत्तीसगढ़ में दो फेज में 7 और 17 नवंबर को वोटिंग होगी। साथ ही तेलंगाना में 30 नवंबर को वोटिंग होगी, मिजोरम में 7 नवंबर को वोटिंग होगी, 3 दिसंबर को सभी राज्यों की काउंटिंग की जाएगी। तो बड़ी खबर सामने आ रही, तस्वीर आप साफ तौर पर राजस्थान में 23 नवंबर को वोटिंग होने वाली है। पांच राज्यों में चुनावी तारीखों का ऐलान हो चुका है। दिल्ली में से बड़ी खबर सामने आ रही है, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान किया गया। राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, पांच राज्यों में चुनाव होगा। मध्य प्रदेश में 17 नवंबर को चुनाव होगी, छत्तीसगढ़ में 7 और 17 नवंबर को चुनाव होगा। दो फेज में यहाँ पर चुनाव होने वाला है छत्तीसगढ़ में। और साथ ही साथ अगर बात करें तो मध्य प्रदेश में भी चुनाव होने वाले हैं। तेलंगाना की बात करें तो 30 नवंबर को चुनाव होगा। तो इन पांच राज्यों में तारीखों का ऐलान हो चुका है। तो विधानसभा चुनाव का ऐलान हो चुका है। मिजोरम में 7 नवंबर को चुनाव होने वाले हैं। तो दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। राजस्थान की तारीख की अगर बात करें 23 नवंबर को चुनाव होगा। तो विधानसभा चुनाव का ऐलान कर दिया गया है। पांच राज्यों में विधानसभा का चुनाव होगा। तमाम जानकारी के लिए संपादक अशोक मिश्र जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अशोक जी, बड़ी खबर सामने आ रही है, पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव का ऐलान कर दिया गया है। क्या कोई जानकारी सामने, कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए निशु, देश में 2024 में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं।
जी।
इस चुनाव से पहले चुनाव आयोग ने पांच राज्यों के विधानसभा के चुनाव की घोषणा कर दी गई दी है। यानी कि मिनी महाभारत का ऐलान मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने कर दिया है और इन पांच राज्यों में छः सौ उनासी सीटें हैं।
जी। जी।
तो सबसे महत्वपूर्ण ये है कि इन राज्यों के जो चुनाव होंगे वो नवंबर तक ये चुनाव संपन्न कर लिए जाएंगे। और सबसे बड़ी बात है कि सबसे छोटे राज्य यानी कि मिजोरम में सात नवंबर को चुनाव होगा और मिजोरम के साथ ही तेलंगाना में भी सात नवंबर को चुनाव होंगे। तेलंगाना में दो फेज में चुनाव होंगे, सात नवंबर और सत्रह नवंबर को। चूँकि वह नक्सल प्रभावित इलाके बताए जाते हैं उसमें कुछ, इसलिए चुनाव आयोग ने वहाँ दो फेज में चुनाव कराने का फैसला लिया है। सत्रह नवंबर को मध्य प्रदेश में चुनाव होंगे और तेलंगाना के भी में भी चुनाव होंगे। तेईस नवंबर को राजस्थान में चुनाव होने हैं। तो एक तरह से कह लीजिए कि पाँच राज्यों के जो चुनाव हैं वो कहीं न कहीं मिनी चुनाव है और इस चुनाव की तैयारी पहले से ही राजनीतिक दलों के नेता कर रहे थे। अभी जो आ रही है खबरें, उस खबरों के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि ये ये चुनाव एनडीए गठबंधन और इंडिया गठबंधन दोनों के लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण है और महत्वपूर्ण है।
जी।
चूँकि राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है तो मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार है। तेलंगाना में कांग्रेस और बीजेपी दोनों की सरकार नहीं है, वहाँ पे जो क्षेत्रीय दल हैं उनकी सरकार है। मिजोरम पूर्वोत्तर का महत्वपूर्ण राज्य माना जाता है तो इसलिए वहाँ का चुनाव भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार है तो ये चुनाव काफ़ी महत्वपूर्ण है। और इस चुनाव को देख करके ये कहा जा सकता है कि चुनाव आयोग ने भले ही इस चुनाव आचार संहिता आज से ही लागू हो गई है, लेकिन निर्वाचन आयोग ने निर्देश दिया है कि 30 अक्टूबर तक जो राजनीतिक दल के हैं, जो पार्टियाँ हैं, उनको अपने चंदे का हिसाब देना पड़ेगा।
जी।
यानी कि अगर इनकम टैक्स से वो बचाव चाहते हैं तो 30 अक्टूबर तक अपने पार्टी फंड में जो उनके पास चंदे आए हैं उनका उनको हिसाब देना पड़ेगा। दूसरी बात है कि मतदाता में जो गड़बड़ी है उसकी, उसको सुधार करने की भी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और यह 30 नवंबर तक चलेगा। यानी कि चुनाव होने तक भी मतदाता सूची में अगर गड़बड़ी है तो मतदाता चाहे तो उसमें सुधार कर सकते हैं। तो निर्वाचन आयोग ने बड़ी घोषणा कर दी है और इस घोषणा के साथ ही इंडिया गठबंधन और एनडीए गठबंधन दोनों की प्रतिष्ठा दांव पर लग गई है।
जी। जी।
चूंकि मध्य प्रदेश एक ऐसा सबसे बड़ा राज्य है जहां पर बीजेपी शासन में है और पिछले विधानसभा में बीजेपी को नुकसान हुआ था और वो कांग्रेस वहां से चुनाव जीती थी, लेकिन बाद के दिनों में कांग्रेस में मतभेद के बाद ज्योतिरादित्य सिंधिया के बाहर निकलने से मध्य प्रदेश में फिर से बीजेपी की सरकार बन गई और कांग्रेस को भारी नुकसान हुआ।
जी।
तो इस अब जबकि आपने देखा होगा कि कल ही राजस्थान की सरकार ने फैसला लिया था कि वो जातीय गणना जल्दी कराएगी और ठीक दूसरे ही दिन चुनाव आयोग के द्वारा ये फैसले लिए जाते हैं, चुनाव की घोषणा की जाती है, तो कहीं न कहीं ये मिनी जो है सो लोकसभा का चुनाव है, चुनावी महाभारत की शुरुआत हो चुकी है और दोनों गठबंधन की प्रतिष्ठा जो है सो दांव पर लग गई है।
जी। जी। जी।
निशु।
बिल्कुल अशोक जी, हम आपको बता दें कि बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट करके इस फैसले का स्वागत किया है। साथ ही साथ अशोक जी, हम ये भी बता दें आपको कि लोकसभा चुनाव नजदीक है और ऐसे में क्या ये पाँच राज्यों का विधानसभा चुनाव कराना समय से पहले, क्या ये मिरर इलेक्शन साबित हो सकता है लोकसभा चुनाव के लिए?
कि जो एक तरह कहिए कि जो जिन पाँच राज्यों के विधानसभा का चुनाव हो रहा है उनके विधानसभा का कार्यकाल समाप्त हो रहा था, इसलिए चुनाव आयोग ने ये घोषणा की है। लेकिन इसके साथ ही जो सारे कयास लगाए जा रहे थे कि वन नेशन और वन इलेक्शन, वह मामला अब ठंडा पड़ गया।
जी। जी।
यानी कि दिसंबर तक लोकसभा के चुनाव नहीं हैं और मार्च में फिर लोकसभा चुनाव होने हैं, तो ऐसी परिस्थिति में अब कहा जा सकता है कि देश में लोकसभा चुनाव निर्धारित तिथि को ही होगा, निर्धारित समय पर भी होगा। लेकिन जो सबसे बड़ी बात यह है कि ये विधानसभा जो है पाँच राज्यों के, वह चुनाव ही मिनी लोकसभा का चुनाव है और इसी में दोनों गठबंधन की प्रतिष्ठा जुड़ी हुई है। अब देखिए कि अभी तुरंत जो चुनाव की घोषणा होने के तुरंत बाद भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट किया है और उन्होंने चुनाव आयोग के फैसले का स्वागत किया है और उन्होंने दावा किया है कि हम सभी राज्यों में चुनाव जीतेंगे। तो इस तरह से कहिए कि बीजेपी पहले से ही चुनावी तैयारी में लगी हुई थी और जिन राज्यों में जो जिन दलों की सरकार है वो पहले से थे लगे हुए, लेकिन एकाएक चुनाव की जो घोषणा हुई है, कयास लगाए जा रहे थे कि पंद्रह तारीख के बाद यानी कि पंद्रह अक्टूबर के बाद चुनाव आयोग घोषणा कर सकता है, लेकिन चुनाव आयोग ने समय रहते जो घोषणा की है, या यूँ कह सकते हैं कि चुनाव समय से कुछ पूर्व ही घोषणा हो गई है, इसलिए अब आचार संहिता पूरी तरह से लागू हो गई है। राज्य सरकारों द्वारा जो बड़े-बड़े विज्ञापन दिए जाते रहे थे उन पर भी अब रोक लगेगी। राज्य सरकार द्वारा
अशोक जी, अशोक जी 24 का चुनाव नजदीक है, लोकसभा का चुनाव नजदीक है और ऐसे में दोनों ही पार्टियाँ दमखम के साथ अपने अपने दावे कर रही हैं, जीत के दावे कर रही हैं और तैयारियाँ भी कर रही हैं। अशोक जी, पाँच राज्यों में चुनाव, क्या ये इनके रिजल्ट जो होंगे दोनों पार्टियों के लिए, आईएनडीआई गठबंधन के लिए भी, एनडीए गठबंधन के लिए आईना का काम करेगा?
बिल्कुल, हमने पहले ही कहा है, हालाँकि इन पाँच राज्यों के चुनाव जो पिछले वर्ष भी हुए थे, यानी कि पिछली दफ़ा जिस समय ये हुआ था उस समय भी ये इसका प्रभाव लोकसभा चुनाव पर कम पड़ा था, लेकिन उस समय गठबंधन नहीं था, इंडिया गठबंधन नहीं था। तो वैसी परिस्थिति में भले ही इन पाँच विधानसभा में तीन विधानसभा में कांग्रेस जीती भी थी, लेकिन अब परिस्थिति बदल चुकी है और कांग्रेस के साथ गठबंधन हो गया है। तो वैसी परिस्थिति में कहा जा सकता है कि ये दोनों गठबंधनों के लिए प्रतिष्ठा का चुनाव है और देखना है, दोनों ने तैयारी काफ़ी महत्वपूर्ण तरीके से की है, लेकिन देखना है कि लोकसभा चुनाव से पहले यह जो मिनी लोकसभा चुनाव है इसके चुनाव परिणाम क्या आते हैं।
बिल्कुल।
चूँकि इसी चुनाव अभियान के तहत इंडिया गठबंधन की एकजुटता नजर आएगी, इनके एक, एक ये, ये देखना होगा कि सीटों का तालमेल किस तरह हो पाता है। इंडिया गठबंधन के नेता इस विधानसभा चुनाव में क्या अपने गठबंधन की प्रतिष्ठा को देखते हुए अपने हितों की को अनदेखी कर सकते हैं, इन सारी क्या इन दोनों इन नेताओं का एक साथ चुनावी अभियान चलेगा और इस चुनावी अभियान का कितना असर पड़ेगा यह देखना दिलचस्प होगा। लेकिन चुनाव आयोग ने यानी कि राजीव कुमार ने जो घोषणा की है उसका असर अब आज से देखना शुरू हो जाएगा।
जी।
और चुनावी मोड में इन पांच राज्यों की जनता तो आ ही गई है, वहाँ के नेता तो आ ही गए हैं, लेकिन समूचे देश के इंडिया गठबंधन के नेता और एनडीए गठबंधन के नेताओं की भी अब एक तरह से कहिए कि चुनावी अभियान शुरू होगी और इसका क्या असर होगा ये आने वाले दिनों में दिखेगा।